17 जनवरी 2022 Paper 1 EVS के प्रश्नों को ऑनलाइन में पूछे गए प्रश्नों को देखते हैं। पहला प्रश्न है हमारा, राजमा चावल कहा जा रहा है, राजमा चावल, और राजमा चावल छोले भटूरे कहाँ? पंजाब का है। कहाँ का? पंजाब के लोगों के द्वारा सर्वप्रिय भोजन है राजमा चावल, छोले भंटू भटूरे। इसी प्रकार याद रखें पंजाब मक्के की रोटी और सरसों का साग भी है इम्पोर्टेंट पंजाब से। राजमा चावल, छोला भटूरा, पराठे एवं लस्सी पंजाब। गुजरात में ढोकला और थेपला, ढोकला और थेपला, लेमन राइस, चटनी वगैरह, यह भी इम्पोर्टेंट होती है। उत्तराखंड की बात करें तो दाल रोटी, मंडवे की रोटी, मंडवे, मंडवे की रोटी तथा गहत की दाल, फानू, दाल रोटी। रोटी कैसी? मंडवे की रोटी उत्तराखंड, और दाल कैसा? गहत की दाल, फानू, तो दाल रोटी उत्तराखंड, मंडवा पूछा गया है। बाड़ी और काफुली, यह भी उत्तराखंड का ही प्रमुख व्यंजन है। छत्तीसगढ़ की बात करें तो मालपुआ, छत्तीसगढ़ मालपुआ, चावल वगैरह को कूट करके ना उसमें गुड़ मिलाकर बनाया जाता है मालपुआ, चावल को कूट करके गुड़ मिला करके, छत्तीसगढ़ का प्रमुख व्यंजन। और छत्तीसगढ़ का फड़ा होता है, फड़ा, मुथिया, बाड़ा, याद करें। नेक्स्ट अगला प्रश्न है, 26 जनवरी 2001 को भुज, भुज कहाँ है? गुजरात में, अहमदाबाद गुजरात में भूकंप के झटके लगे थे। भुज किस राज्य में स्थित है? तो भुज गुजरात में है। 26 जनवरी 2001 को परेड वगैरह हो रही थी तो भूकंप के झटके लगे थे, हजारों लोग की मृत्यु हो गई थी। भूकंप की तीव्रता जानते हैं 6.9 थी रिएक्टर पैमाने पर, रिक्टर पैमाने पर 6.9। इस विनाशकारी भूकंप का अधिकेंद्र एपिसेंटर 23.6 डिग्री उत्तरी अक्षांश और 69.8 डिग्री पूर्वी देशांतर अर्थात कच्छ जिले के भुज से 20 किलोमीटर उत्तर पूर्व था। तो याद रखना है, हजारों लोग की मृत्यु हो गई थी 26 जनवरी 2001 गुजरात के भुज, और यहाँ एक नंबर उत्तर होगा, भुज किस राज्य में है। नेक्स्ट, 63 नीचे दिए गए किस राज्य के गांवों में अधिकांश घर मजबूत बांस, क्या मजबूत बांस के खंभों पर धरती से लगभग तीन से साढ़े तीन मीटर ऊंचा, मीटर में तीन से साढ़े तीन मीटर और फीट में दस से बारह फीट होता है, है ना। तो अब यह असम का एरिया है जहाँ वर्षा वाला बाढ़ वगैरह आ जाते हैं तो बांस के खंभों पर घर बनाए जाते हैं, बांसों का ही लकड़ी वगैरह का छत बनाया जाता है। तो दस से बारह फीट और मीटर में तीन से साढ़े तीन मीटर ऊंचा। इन घरों की छतें ढालू, देख रहे हैं ढालू टाइप का, तथा फर्श और दीवार लकड़ी की बनी होती है, वही बांस वगैरह का बनाया जाता है। तो असम की बातें हैं ये। हमारा उत्तर 63 का बी नंबर असम। कहता है प्रश्न अगला 64, नई दिल्ली रेलवे स्टेशन और कानपुर रेलवे स्टेशन के बीच की दूरी। देखिए दूरी दे दिया ना 432। कोई ट्रेन 16 दिसंबर 2021 को 21 सितंबर, अच्छा 16 दिसंबर से 17 दिसंबर, 16 को 21:45 अर्थात नौ बज के पैंतालीस मिनट पीएम की बातें हैं, यानी रात का समय। तो 21:45 में चला और 5:45 सुबह पहुंच गया। सर सुबह कहाँ लिखा है? तो दोस्त 5:45 जो दिया गया है एएम ही ना हुआ, 12 के बाद ना 13 14 15 वो सब पीएम में बसता है। तो 21:45, 21:45 से रात का जो 12 बजेगा कितना, दो घंटे पंद्रह मिनट, और इधर 5:45 तो प्लस 5:45 तो कितना हो गया टोटल समय, सात घंटे साठ मिनट, अर्थात आठ घंटे। कितने? आठ घंटे। ट्रेन की औसत चाल निकालनी है तो आठ घंटा निकला ना हमारा, आठ घंटा। तो स्पीड निकालने बोल रहा है, चाल निकालने बोल रहा है, तो चाल बराबर, चाल बराबर सूत्र होता है दूरी बटा समय, दूरी बटा समय, डिस्टेंस बाय टाइम। तो देखिए चाल बराबर दूरी बटा समय, दूरी तो दे दिया गया है चार सौ बत्तीस भागा आठ, एट फाइव जा फोर्टी, आठ पंचे चालीस, एट फोर जा थर्टी टू, तो चौवन निकल गया। चौवन क्या निकला? किलोमीटर, किलोमीटर प्रति आवर, और ऑप्शन आपके मीटर प्रति सेकंड में है। तो इस चौवन को छोटा वैल्यू पाँच बटा अट्ठारह से गुना कर देंगे। सर कैसे? यार एक किलोमीटर में एक हजार मीटर, भागा, और एक घंटे में साठ मिनट और एक मिनट में साठ सेकेंड, ये जीरो ये जीरो कट गया, दो जीरो, दस है बचा ना दस, तो फाइव टू जा टेन, और ये टू फाइव, देखिए टू फाइव जा टेन, और ये सिक्स टू थ्री जा सिक्स, सिक्स थ्री जा एटीन, पाँच बटा अट्ठारह, पाँच बटा अठारह आया। अब कटाइए, अठारह तिया चौवन और तीन पंचे पंद्रह, पंद्रह हो गया हमारा डी नंबर उत्तर। कक्षा पाँच की पर्यावरण अध्ययन, एक सेंटीमीटर बराबर कितना? एक आम का दाम 110 मीटर, ऐसे समझिए। तो कहता है 15.5 सेंटीमीटर का, यानी एक आम का दाम 110 मीटर, तो साढ़े पंद्रह आम का दाम गुना कर दीजिए ना इसमें 110 से गुना करेंगे, और गुना किया तो हमने सत्रह जीरो पाँच जीरो, एक अंक के बाद दशमलव, यानी सत्रह सौ पाँच हो गया, सत्रह सौ पाँच। अब देखें, बोला जा रहा है इन दरवाजों के बीच कम से कम वास्तविक दूरी, वास्तविक दूरी, तो ये 1705 मीटर ना निकला है। एक किलोमीटर में देखिए ऑप्शन किसमें है, किलोमीटर में ना। अरे बात हम कुछ ही बोला दोस्त, 1705 निकला क्या आपका मीटर, और उत्तर दिया है किलोमीटर में, तो एक किलोमीटर में एक हजार मीटर, भागा दे दीजिए ना, एक दो तीन, तीन अंक के बाद दशमलव यहाँ पर, तो एक दशमलव सात शून्य, दशमलव के बाद दो अंक ले लेंगे तो एक दशमलव सात शून्य सी नंबर ऑप्शन में है, और यही उत्तर होगा सात शून्य पाँच। पोचमपल्ली, मुख्तारपुर पोचमपल्ली जिले का एक गांव है। मुख्तारपुर क्या है जी? पोचमपल्ली जिले का गांव है। जिले के ज्यादातर परिवार बुनकर हैं। बुने गए कपड़ों को पोचमपल्ली कहते हैं। यह जिला किस राज्य में है? तो किस राज्य में है? तेलंगाना में। पोचमपल्ली साड़ी की क्वालिटी होती है पोचमपल्ली, और कलमकारी आंध्र प्रदेश में। कलमकारी कहाँ? आंध्र प्रदेश। यह भी साड़ी की क्वालिटी होती है। यहाँ पूछ रहा है यह राज्य कौन सा, पोचमपल्ली जिला जो है वो किस राज्य में है? तो तेलंगाना में है। मुख्तारपुर गांव किस राज्य जिले में है? पोचमपल्ली में। पोचमपल्ली किस राज्य में? तेलंगाना में।
नीचे दिए गए शहर में केवल एक प्रकार खजूर के ही वृक्ष दिखाई देंगे। क्या दिखाई देंगे? खजूर के वृक्ष। अबू धाबी, कहाँ? अबू धाबी, खजूर के वृक्ष। संयुक्त अरब अमीरात, UAE, UAE, full form United Arab Emirates, United Arab Emirates. तो अबू धाबी संयुक्त अरब अमीरात की राजधानी है। जो संयुक्त अरब अमीरात की राजधानी जो है अबू धाबी है। अबू धाबी शहर में केवल खजूर के वृक्ष दिखाई देंगे, क्योंकि खजूर ही एकमात्र ऐसा पेड़ है जो वहाँ उग सकता है। रेगिस्तानी इलाका है ना, वहाँ आसपास रेत ही रेत और वर्षा की संभावना बहुत कम होती है। अबू धाबी, संयुक्त अरब अमीरात, तेल तेल है ना, अल हबीबी वल्लाह अल्लाह, अरे तुम क्या करती, तुम क्या खाती, याद आया कुछ? हम्म, नवाब। भोपाल गांधीनगर के ठीक पूरब में है। भोपाल कहाँ? गांधीनगर के ठीक पूरब में। तो भोपाल देखिए मध्य प्रदेश की राजधानी है ना। ये यदि हम भारत का नक्शा बना देते हैं, क्या सर क्या नक्शा बनाया है जी, ये मध्य प्रदेश भोपाल हो गया एमपी, गांधीनगर कहाँ? गुजरात। ये देखिए ये गुजरात यहाँ पर, तो भोपाल गांधीनगर के ठीक पूरब में है। भोपाल ये यहाँ पर गुजरात, तो इसके पूरब में ये भोपाल किधर? पूरब। ये उत्तर, दक्षिण, पूरब, पश्चिम, ये पूरब में है गुजरात के। देखिए ये भोपाल के, और कहता है बंगलुरु भोपाल के ठीक दक्षिण में है। यहाँ पर कर्नाटक है बंगलुरु, तो ये इसके दक्षिण में हो गया। बेंगलुरु के सापेक्ष गांधीनगर, गांधीनगर की दिशा बताइए। बेंगलुरु के समक्ष इसकी दिशा, बेंगलुरु के समक्ष, तो क्या हो जाएगा? उत्तर पश्चिम। कैसे? यहाँ पर डायरेक्शन दीजिए, ये यहाँ ऐसे डायरेक्शन हुआ तो ये तो यहाँ पे पड़ गया ना। तो ये देखिए ये उत्तर और ये पश्चिम, तो ये वाला उत्तर पश्चिम होगा और सी नंबर उत्तर। पीतल, ब्रॉन्ज, ब्रास, ब्रास वगैरह के विषय में कथन को चुनिए। पीतल सी नंबर, यह कॉपर और जस्ता C U plus Z N zinc जस्ता का मिश्र धातु मिला जुला होता है।
याद रखेंगे। अच्छा, ब्रॉन्ज कांसा कॉपर और टीन का मिश्र धातु होता है। और यदि बात करें कि पीतल बताइए, पीतल तो कॉपर और जस्ता का मिश्र धातु होता है। पीतल जो है कॉपर और जस्ता का मिश्र धातु होता है। और यदि बात करें ब्रॉन्ज कांसा तो कॉपर और टीन का मिश्र धातु, copper plus S C U plus S N tin का मिश्र धातु। यहाँ आपसे पीतल पूछ लिया है। पीतल में 70% ना कॉपर और 30% जस्ता होता है। पीतल में 70% कॉपर और 30% जस्ता। और यह बर्तन बनाने में भी काम आता है पीतल का बर्तन। और जबकि कांसा का बात करेंगे तो 90% कॉपर और 10% टीन। कांसा का जब बात करेंगे, कांसा का बर्तन देखे होंगे ना, ससुरारी में मिला है? अरे भैया के हो, नहीं तो दादा दादी के ससुरारी में मिला ना है, ससुरबाड़ी में देख लीजिएगा, भारी भरकम बर्तन एल्युमिनियम से भारी होता है। और तोप में तरह तरह के जो है ना बर्तन में प्रयोग किया जाता है, काफी ठोस होता है। हम्म, सिक्का, घंटी, बर्तन आदि बनाने के लिए प्रयोग करते हैं कांसा का। हजारों साल पहले से प्रयोग होता आया हुआ है। सी नंबर उत्तर। हमारे देश का ऐसा राज्य जहाँ के लोग नारियल और टेपियोका, टेपियोका, कसावा, कप्पा, तो केरल की बात है ना, ऊपर नारियल, जमीन के नीचे टेपियोका, जो जड़ें होती हैं, टेपियोका, टेपिकोवा जड़ें होती हैं। केरल, केरल भारत का ऐसा राज्य है ना जहाँ के लोग नारियल और टेपियोका को अपने घर के आंगन में उगाते हैं और इन दोनों का उपयोग स्वादिष्ट भोजन तैयार करते हैं। उबला हुआ टेपिकोवा को नारियल का उपयोग करके बनाई गई किसी भी कड़ी के साथ खाना यहाँ का लोकप्रिय भोजन है। उबला हुआ टेपियोका, नारियल मिला दिए उसमें। चांगपा आदिवासी, देखिए चांगपा जनजाति, वही चांगपा है ना, चांगथांग जनजाति लद्दाख में 5000 मीटर ऊंचाई पर आदिवासी लोग जो पर्वतों पर रहते हैं, ये बड़े तिकोने आकार के टेंट, तिनकोनवा आकार का टेंट, ये देखिए ऐसा टेंट, जिसे रैम्बो कहते हैं। क्या कहते हैं टेंट को? रैम्बो का उपयोग करने के लिए रहते रहते थे तो उन्हें अत्यधिक ठंड से बचाते हैं। इन टेंटों का डिजाइन है 1000 वर्ष से भी पुराना, नोट्स में दिया गया है स्पष्ट।
एक हजार वर्ष से भी पुराना, यहाँ दिया है लगभग एक हजार वर्ष पुराना, मतलब एक हजार से ये एक सौ दिया है, एक सौ, और यहाँ एक हजार दिया है, एक हजार वर्ष से भी पुराना। चांगपा तिकोने आकार का टेंट जो है ना उपयोग करते हैं, जो हजारों वर्षों पुराना है। चांगपा ना घुमंतु जनजाति होती है, खाना बदोश जिंदगी काटते हैं। पश्मीना शॉल याद आया, पश्मीना शॉल का उत्पादन करते हैं पश्मीना नामक बकरियों से। चांगपा लद्दाख क्षेत्र के चांगथांग इलाके में निवास करते हैं। कौन सा इलाका? चांगथांग इलाका। और यहाँ रहने वाली जनजाति चांगपा जनजाति कहलाती है। इनकी बकरियों को पश्मीना, बकरी को, किसको? बकरी को, पश्मीना नामक बकरी। अब बात करते हैं आगे, क्या जो शॉल वगैरह चद्दर निर्माण करते हैं शॉल, वह आप हम जो इस्तेमाल करते हैं छह चद्दरों के बराबर गर्मी देगा और छह बाल के बराबर, मनुष्य का छह बाल, नहीं समझे, मतलब इनका जो बाल होता है बकरी का पास पश्मीना नामक, वो छह गुना पतला होता है मनुष्य के एक बाल के। मनुष्य का एक बाल उसका एक बटा छह हो जाएगा, इतना पतला होता है। इसलिए कुशल कारीगरों से शॉल का इत्यादि का निर्माण किया जाता है। कुशल कारीगर हाथों के द्वारा, मशीन में तो टूट जाएगा। 250 घंटे लगते हैं, याद रखें। नेक्स्ट, हमारे देश में राज्यों की संख्या 28 राज्य हैं और 8 केंद्र शासित प्रदेश हैं। 28 राज्य और 8 केंद्र शासित प्रदेश, 28 राज्य उत्तर। नीचे दिए गए उन तीन राज्यों के एक समूह को चुन के राज्य समुद्र तट बंगाल की खाड़ी, ये देखिए दक्षिण इलाका, भारत का दक्षिणी क्षेत्र, इधर बंगाल की खाड़ी है बे ऑफ बंगाल, तो इधर आपका क्या ओडिशा, पश्चिम बंगाल वगैरह, साथ में सटा हुआ तमिलनाडु है ना, इधर तो अरब सागर है, अरबियन ओशियन, इधर हिंद महासागर है। अब बंगाल की खाड़ी और ये हिंद महासागर को अलग करने वाला कौन? पालघाट, पश्चिमी घाट, दक्षिणी घाट, पश्चिमी पालघाट।
तो देखें यहाँ पर हमारा क्या हो जाएगा उत्तर, एक नंबर ओडिशा, आंध्र प्रदेश, आंध्र प्रदेश भी है ना, आंध्र प्रदेश, तमिलनाडु, ये तीनों ना सटे हुए हैं किससे, बे ऑफ बंगाल की खाड़ी से। कहता है पश्चिम बंगाल, तमिलनाडु, केरल, केरल तो साहब इधर है इस साइड में, तो केरल नहीं होगा, केरल तो अरब सागर से सटा हुआ है। आंध्र प्रदेश, तेलंगाना, महाराष्ट्र, अब तेलंगाना देखिए यहाँ भीतर में पड़ जाता है तेलंगाना, इसलिए नहीं होगा। केरल, फिर केरल आ गया, इसलिए डी भी गलत हो गया, एक नंबर उत्तर। चेराओ कहाँ, मिजोरम का नृत्य है, बैम्बू डांस जिसे कहते हैं। समूह में जो है ना दो दो लोगों का समूह में जो है ना इधर से बांस पकड़ लिया, इधर से महिलाएं डिजाइनदार झलसदार कपड़ा पहन के आती हैं, अब बीच से फांदा फांदी करती हैं, माने निकलने का प्रयास, ढोल नगाड़े बजाए जाते हैं, नृत्य किया जाता है, विशेषतया फसल कटाई पर किया जाता है चेराओ नृत्य, मिजोरम की बातें हैं। चेराओ यह मिजोरम का ना गांव में फसल पकने के अवसर पर किया जाता है। जमीन पर बांस की लकड़ियां लेकर दो दो लोगों का जोड़ी आमने सामने बैठता है। ढोल की ताल पर लकड़ियों को जमीन पर पीटते हैं। लड़कियों के बीच महिलाएं एक कतार में खड़े होकर नृत्य करती हैं। इसे बांस नृत्य भी कहते हैं, बैम्बू डांस। और जानिए ओडिशा में छऊ, छाऊ, मुनारी, ओडिसी शास्त्रीय नृत्य, कीसाबाड़ी, कीसाबाड़ी। असम में बिहू, बागरुम्बा, असम में बिहू, बागरुम्बा नृत्य। छत्तीसगढ़ में सरहुल होगा, गेंडी, ककसार, सुआ, सरहुल, गेंडी, ककसार, सुआ, तो सरहुल वगैरह याद रखें छत्तीसगढ़। मिजोरम में चेराव होगा, खुल्लम नृत्य, चैलम, चैलम भी यही मिजोरम में, थंगलाम, थंगलाम, जंगटलम, जंगटलम आदि मिजोरम का ही लोक नृत्य है, लोकप्रिय। चेराओ हो गया पचहत्तर। हमारे देश में ऐसा क्षेत्र जो ऊंचा, सूखा और समतल है। ऊंचा है ना, कहीं ना कहीं लद्दाख की बात हो रही है, लेकिन हिमाचल प्रदेश भी ना होता है। बात करते हैं ठंडे रेगिस्तान के नाम से तो ठंडा रेगिस्तान किसको कहते हैं, मार दीजिए ना लेह लद्दाख, ठंडा रेगिस्तान के नाम से जाना जाता है। यहाँ वर्षा बहुत ही कम होती है। यह बर्फ से ढके पर्वत और सूखे ठंडे सपाट मैदान, यह क्षेत्र कहाँ का भाग हो सकता है? तो हिमाचल प्रदेश तो होगा नहीं, चूंकि नाम स्पष्ट है। ठंडा रेगिस्तान किसे कहते हैं, तो लेह लद्दाख नोट्स में भी दिया गया है। बी नंबर उत्तर। प्राथमिक स्तर पर्यावरण अध्ययन की प्रकृति एकीकृत होती है। बच्चे समग्र रूप में देखते हैं सामाजिक विषय वस्तु को, पर्यावरण अध्ययन को। जैसे कोई गाय देखा तो पूंछ देखता है, मुंह देखता है, पूरे रूप में देखता है, समग्र रूप में, तो सबको इंक्लूड कर लिया, तो इसी को तो एक कर देना एकीकृत कहिएगा, इंटीग्रेट कर देना, एकीकृत। और इसमें आता है एकीकृत उपागम जो है ना इसका, तो कब 2000 ईस्वी से सिफारिश किया गया एनसीएफ 2000, एनसीएफ 2000 यानी तीसरा वाला एनसीएफ, और 2005 में इसको लागू कर दिया गया। ठीक, यह भी प्रश्न बनता है। तो प्राथमिक स्तर पर प्रकृति कैसा, बाल केंद्रित एवं एकीकृत होता है। एकीकृत पर्यावरण अध्ययन शिक्षण की ऐसी विधि होती है ना जो विषयों के बीच के अवरोध को तोड़ने का प्रयास करती है, ताकि विद्यार्थी के लिए अधिगम अधिक मीनिंगफुल हो सके, सार्थक हो सके। यह ज्ञान तथा जो है ना सिलेबस का एक ऐसा उपागम है जो कि एक से अधिक विषयों को जोड़ करके सिखाने पर मदद करता है, चाहे सामाजिक अध्ययन हो, पर्यावरण अध्ययन, चाहे विज्ञान हो, हिंदी वगैरह सबको। अच्छा, एक और प्रश्न रहता है कि वन क्लास टू क्लास में ईवीएस नहीं चलती है, तो कैसे सिखाते हैं? गणित एवं भाषा, भाषा बोले तो हिंदी की पाठ्य पुस्तक वगैरह, अन्य पाठ्य पुस्तक, तो इनको एकीकृत करके सिखाया जाता है वन क्लास टू क्लास में। ऐसे ऑप्शन को चुनाव करेंगे। नेक्स्ट, दिए गए कथन में से कौन सा ईवीएस सीखने के लिए राष्ट्रीय पाठ्य एनसीएफ 2005 की सिफारिश है? तो एनसीएफ 2005 ने क्या क्या सिफारिशें की हैं, आज भी हमने स्टडी किया हुआ था ऑफलाइन कक्षा में। देखें, कहते हैं सीखने के लिए स्कूल, घर और समुदाय के बीच सुनिश्चित सीमाएं होनी चाहिए। साहब सीमा वगैरह बाउंड्री दे देना यानी सीमित कर देना कि घर पे जो बात भाषा है या अनुभव उसको घड़े पे रहने दीजिए, विद्यालय में आप विद्यालय की किताबों के अनुसार सीखिए। यही ना कहने का मतलब हुआ कि सीमा डाल दिए, बाउंड्री। भारत पाकिस्तान का रेड क्लिफ, भारत अफगानिस्तान पाकिस्तान, भारत है पाकिस्तान है, रेड क्लिफ रेखा वगैरह, मैकमोहन रेखा है, एक बाउंड्री दे दिया, एक सीमा दे दिया चाइना और भारत के बीच। जबकि होना क्या चाहिए, विद्यालय के वातावरण को बाहरी वातावरण से जोड़ना चाहिए, सीमाएं नहीं होनी चाहिए, बाउंड्री। इसलिए एक गलत। बी, रटकर सीखने को हतोत्साहित यानी रटांत विद्या को बढ़ावा नहीं देना। हतोत्साहित माने डिस्कवरेज करना, प्रोत्साहित नहीं कह रहा है। प्रोत्साहित का चचेरा ममेरा विलोम शब्द है भाई वाह। बी सही है। सी, किताबी शिक्षा से प्रस्थान यानी कि किताबी दुनिया से प्रस्थान करते हुए बाहरी वातावरण से जोड़ना, सिखाना, डिपार्चर फ्रॉम बुकिश लर्निंग। कैसा लर्निंग? किताबी लर्निंग। बुकिश, बहुत सारे बच्चे देखें किताबी कीड़ा, पढ़ने लिखने में बड़ी आगू, और जाके सौदा खरीदने दीजिएगा एक किलो दो किलो आलू, एकदम ठगा के आ जाएगा। तो बुकिश ज्ञान से प्रस्थान करके वातावरण से जोड़ते हुए पढ़ना, डी सही है।
स्कूलों में बच्चों के जीवन को स्कूल के बाहर के जीवन से जोड़ा जाना चाहिए, एकदम सही बात है। डी नंबर हमारा विकल्प, सी तो सही हुआ ही, बी सी डी किस विकल्प में है? B C D, D number उत्तर हो जाएगा, डी नंबर उत्तर हो जाए। कहता है स्कूलों में बच्चों के जीवन को स्कूल के बाहर उनके जीवन से जोड़ा जाना चाहिए। Children's life at school must be linked to their life outside the school. अरे बाबा रे बाबा, डी नंबर उत्तर हो गया। बाहरी दुनिया से जोड़ने वाली बातें सही है, डी भी। नेक्स्ट, अगला प्रश्न, प्राथमिक स्तर पर यानी वन टू फाइव पर एनवायरमेंटल स्टडीज, पर्यावरण अध्ययन के शिक्षा शास्त्र पेडागॉजी के संबंध में कौन सा कथन सत्य है? तो कौन सा कथन सत्य है? यह बाल केंद्रित है, बिल्कुल सही बात है, यह बाल केंद्रित है, चाइल्ड सेंटर्ड होती है। तो एक नंबर तो उत्तर हो ही गया। यह किताबी होती है नहीं, शिक्षक सम्मिलित बाल केंद्रित ना होती है, पुनर्प्राप्ति प्रथाओं पर केंद्रित है। पुनर्प्राप्ति फोकसेस रिट्राइवल प्रैक्टिसेस, पुनर्प्राप्ति, पुनर्प्राप्ति इसका मतलब क्या हो गया? इट फोकसेस रिट्राइवल प्रैक्टिस, अभ्यास पर लागू होती है। अभ्यास कीजिए, पुनर्प्राप्ति यानी कि पुनर्प्राप्ति का मतलब अभ्यास, अभ्यास करना, एक क्वेश्चन को दस बार बनाना, तो पुनर्प्राप्ति होगा ना। डी भी गलत, एक नंबर। क्या होता है? बाल केंद्रित होती है, मुद्दों को जानते हैं, समझते हैं, ज्ञान को संबंधित करते हैं, इंटरलिंक्ड करते हैं। अगला प्रश्न है दोस्त, प्राथमिक स्तर पर ईवीएस की सीखा सीखने सिखाने यानी कि शिक्षण अधिगम के प्रोसेस शिक्षकों के लिए चुनौतीपूर्ण है, चैलेंजिंग टाइप का है। बच्चों के लिए रचनात्मकता, क्रिएटिविटी और पहल करने के लिए, पहल यानी कि कोई भी प्रश्न है तो बच्चों को चिंतन करने के लिए अवसर दीजिए, अपॉर्चुनिटी दीजिए, पहल करने दीजिए बच्चे को, गलतियां भी करने दीजिए, मौका देना है, अवसर, स्वतंत्र वातावरण, एक नंबर द बेस्ट. बच्चों द्वारा रट कर सीखना, रटांत विद्या नहीं, रिमूव रोट लर्निंग, अवधारणा का वर्णन करने के लिए कहता है डिस्क्राइबिंग कॉन्सेप्ट, कॉन्सेप्ट का वर्णन करना, वर्णन करना सारे शिक्षक तो करते हैं, ये चुनौती कहाँ है? मेन चुनौती तो है बच्चों को अवसर नहीं देते हैं। 90% शिक्षक प्रश्न का उत्तर करवा दिए तुरंत, चिंतन करने के लिए अवसर नहीं देते हैं, मौका नहीं देते हैं बच्चों को।
पाठ्यपुस्तक एकमात्र संसाधन है। चलिए गलत और एक नंबर सही। ईवीएस सीखने के अधिकतम सुविधा प्रदान करता है। ईवीएस जो है ना, सीखने में सबसे ज़्यादा मददगार कौन सा होगा? कहता है संदर्भ पुस्तकें, फिर पुस्तकों को पुस्तकों को बढ़ावा देना, कहानियाँ, स्टोरीज एंड नैरेटिव्स, कहानियाँ और आख्यान परीक्षा, तो कहानियों पर आधारित करके सिखाना अच्छी बात है। पाठ्यपुस्तक गलत, विवरण डिस्क्रिप्शन गलत। तो कहानियों के माध्यम से हम पर्यावरण से जोड़ करके बेहतरीन ढंग से सिखा सकते हैं। कहानियों के माध्यम से पर्यावरण के प्रति जागरूकता आ सकती है। देखो पहले घने जंगल हुआ करते थे, डायनासोर हुआ करते थे, आज विलुप्त होते गए हैं। बी नंबर, कहानी एवं नैरेटिव्स वर्णन करना संदर्भों से जोड़ते हुए। नेक्स्ट, प्राथमिक स्तर पर पर्यावरण अध्ययन के पाठ्यक्रम का विषय, पाठ्यक्रम जो सिलेबस है उसका विषय परिवार और दोस्त, फैमिली एंड फ्रेंड्स, परिवार एवं मित्र। छह गो थीम है ना, छह गो थीम में फैमिली एंड फ्रेंड्स है, एक नंबर सही है। परिवहन कहाँ है? जल संरक्षण थोड़े है, जल के बारे में है भी। क्या क्या? परिवार एवं मित्र, फैमिली एंड फ्रेंड, भोजन, आश्रय, जल, यात्रा, things we make and do, चीज़ें जो हम बनाते हैं और जो करते हैं, ये सब थोड़े ही ना है। एक नंबर उत्तर होगा। परिवार एवं मित्र, भोजन, आश्रय, पानी, यात्रा, चीज़ें जो हम बनाते हैं और जो करते हैं। और यही जो पहला वाला है ना, इसके अंतर्गत चार गो उप थीम भी है। चार उप थीम, आपसी संबंध, खेल, पशुएं और पादप यानी ग्रीन प्लांट्स, पौधे, ये चार उप थीम हैं। सब प्रकरण, सब थीम, उप प्रकरण, प्रकरण। नेक्स्ट, ईवीएस सीखने में क्रियाकलाप, एक्टिविटी को करके सीखने का अनुभव प्रदान करना। तो बच्चों को क्रियाकलाप करके, एक्टिविटी करके सिखाना चाहिए ना, अनुभव प्राप्त होता है, बाहरी दुनिया से जुड़ जाता है उनका ज्ञान, आयोजित किया जाता है। ठीक है, तो साइकोमीटर कौशल विकसित करने के लिए साइकोमीटर कौशल, साइकोमीटर क्या होता है समझें, साइकोमीटर कौशल विकसित करने के लिए अर्थात साइको, साइकोमोटर, साइकोमोटर, साइकोमोटर क्या होता है ना, क्रियाकलाप। साइकोमोटर जैसे हस्तपरक गतिविधि, जैसे आपने बी एस ब्लूम में पढ़ा होगा, पहला कॉग्निटिव संज्ञानात्मक, दूसरा अफेक्टिव मोटर स्किल अर्थात भावात्मक, और तीसरा साइकोमोटर या कोनेटिव क्रियाकलाप विधि, क्रिया करके सिखाना। तो क्रियाकलाप एक्टिविटी करके सिखाएंगे, हस्तपरक गतिविधि, लर्निंग बाय डूइंग, तो ये तो बेहतरीन होगा ना। कहता है नेक्स्ट बी नंबर कि जोड़ तोड़ कौशल विकसित करने के लिए, जोड़ तोड़ का मतलब क्या हुआ? मैनिपुलेटिव स्किल, जोड़ तोड़ अर्थात बच्चों में पर्यावरण के प्रति निगेटिव विषय वस्तु और पॉजिटिव दोनों, अर्थात गुण और अवगुण को जानना, माने विश्लेषणात्मक आलोचनात्मक चिंतन करना, पर्यावरण के प्रति संवेदनशील होना, और यह बी नंबर सही है। सी करके सीखने के लिए, बिल्कुल लर्निंग बाय डूइंग करना, याद रखने की क्षमता गलत हो गया तो ए बी सी एक नंबर में, और यह हमारा उत्तर होगा। नेक्स्ट, बच्चों की ईवीएस की सार्थक सीख दी जाती है, मीनिंगफुल, ठीक, गतिविधियां आयोजित करके, एक्टिविटी करवाइएगा कि नहीं करवाइएगा, गतिविधि आयोजित करके किया जाता है, गतिविधि के बाद चर्चा आयोजित की जाती है, गतिविधि के बाद, गतिविधि के बाद शिक्षक द्वारा बच्चे के स्थानिक संदर्भों के अनुसार, यानी स्थानीय जिंदगी, मातृभाषिक परिवेश, बाहरी दुनिया से जोड़ने वाली गतिविधि संचालित की जाती है। एकदम सही है विकल्प जा रहा है, है ना। सी नंबर तो सही है आपका, और इधर ए बी वाला भी उसको भी देख लेते हैं पुनः एक बार। बच्चों द्वारा डिजाइन किए गए समूह कार्यों को शिक्षक द्वारा बढ़ावा दिया जाता है। किसको? समूह कार्य, अर्थात कोलेबोरेटिव लर्निंग, बच्चे समूह में सीखते हैं, ग्रुप वगैरह, और डी नंबर सही हो जाएगा, समूह कोलेबोरेटिव लर्निंग, यह हमारा सही है। आइए एक नंबर में कह रहा है गतिविधियां आयोजित करके, एक्टिविटीज आर कंडक्टेड, एक्टिविटी करवा करके सिखाया जाए, एक्टिविटी करवा करके। दो नंबर, गतिविधियों के बाद चर्चा आयोजित की जाती है। क्या? Activities are conducted followed by discussion. यहाँ ए बी सी डी सारे ऑप्शन दमदार हैं। अब देखिए ए और बी में एक के कोनो कोनो सही होगा, यहाँ ऑप्शन के आधार पर, चूंकि ए बी सी डी सब में नहीं है। मेरा कहना है आपका ए पक्ष दमदार होगा कि बी नंबर।
ऑप्शन नहीं है ना दोस्त, समझिए ना बात को। सी और डी सारे ऑप्शन में लगभग लगभग है। सी डी को आप गलत कर ही नहीं सकते हो। सी डी इस ऑप्शन में है, सी डी, सी और डी इसमें भी है, C D A B D, अच्छा सी सी इससे घटा दिया है, ये तो बिल्कुल नहीं, ये भी नहीं, तो ये होगा या यह हो जाएगा क्या? देखिए एक नंबर में क्या है, एक्टिविटीज आयोजित किया जाता है, और बी नंबर में क्या है, एक्टिविटी क्रियाकलाप करके चर्चा भी कर रहा है, चर्चा में शामिल कर रहा है, तो बी ज़्यादा दमदार हुआ ना, बी में ए इंक्लूडेड हो गया, तो बी सी डी उत्तर ले लीजिए, बी नंबर विकल्प। यस अंडरस्टैंड, माने बी वाला ज़्यादा लॉन्ग टाइप का द बेस्ट है, ए ना इंक्लूडेड हो गया बी में, इसलिए बी सी डी। अगला प्रश्न, पौधे विषय के मुद्दे बच्चों के लिए सार्थक हो सकते हैं, मीनिंगफुल, संदर्भगत, कॉन्टेक्ट से जुड़ा हुआ, कॉन्टेक्स्ट बाहरी दुनिया से जुड़ा हुआ, तो सार्थक हो सकता है। कब, कैसे शिक्षा दिया जाए कि सार्थक हो जाएगा? बच्चों को थीम आधारित वर्कशीट दी जाती है, गणित सिखा रहे हैं क्या वर्कशीट? क्षेत्र भ्रमण मुद्दों के इर्द गिर्द आयोजित किया जाता है। क्या किया जाता है? क्षेत्र भ्रमण, फील्ड ट्रिप। तो बच्चों को आप जैसे वातावरण के साथ नदी, तालाब, पोखर, पौधों वगैरह घुमाने ले जाइएगा क्षेत्र भ्रमण पे, तो पौधों को देखेगा, पेड़ पौधों को, उनके प्रति जागरूकता आएगी और मीनिंगफुल वातावरण क्रिएट हो जाएगा। बी नंबर बेहतरीन है। शिक्षक द्वारा प्रदर्शन, डेमोन्स्ट्रेशन, यार बच्चों के द्वारा कीजिए ना। आमंत्रित व्याख्यान, यानी कि आमंत्रित किया लेक्चरर वगैरह को और उससे लेक्चर सुन रहा है, तो यहाँ सामूहिक को देख के नहीं चले जाइएगा, क्योंकि आमंत्रित व्याख्यान लेक्चर मेथड दिया है जहाँ पर शिक्षक यार विशेषज्ञ वो एक्टिव रहते हैं, ना कि बच्चे। हमारा बी नंबर उत्तर होगा। नेक्स्ट 86, अच्छा बी नंबर समझ गए ना क्यों होगा। एनसीएफ 2005 के अनुसार क्षेत्र भ्रमण को व्यवस्थित तरीके से बच्चों को अवधारणा सिखाने, सामाजिक और पर्यावरण मुद्दों के प्रति संवेदनशील बनाने के लिए कराया जाता है। क्या? क्षेत्र भ्रमण, जिसमें आसानी से मुद्दों को, इशूज को अपने व्यवहारिक ज्ञान से, बाहरी जिंदगी से जोड़ लेते हैं बच्चे।
ईवीएस पाठ्यपुस्तक के अलावा, पाठ्यपुस्तक के अलावा, पाठ्यपुस्तक में तो ज्ञान प्राप्त होता है ना, उसके भी अलावा निम्नलिखित में कौन ईवीएस सिखाने के लिए अधिकतम उपयोगी संसाधन हो सकता है? माने ज़्यादा अधिकतम। देखिए समाचार पत्र यहाँ कूटों में दिया गया है, इसका भी ख्याल रखें, जैसा प्रश्न का विकल्प उस आधार पर दिमाग लगाएंगे। यहाँ देखिए समुदाय के सदस्य, कम्युनिटी मेंबर्स, इससे सबसे ज़्यादा बेहतरीन सीखेगा। यदि डी रहता ऑप्शन में डी मार देते डायरेक्ट, और यहाँ तो सारे विकल्प में डी दिया गया है। अब चुनिए A B, B C, A C, A B, उसके साथ क्या होगा? देखिए समाचार पत्र से बच्चे सीखते हैं ना, पर्यावरण के बारे में जानकारी मिलती है। सर्वेक्षण, अवलोकन, सर्वेक्षण, सर्वे करना, डोर टू डोर जा कर के पानी की बचत, पानी कितना खपत होता है, जैसे जनगणना वगैरह नहीं होता है, कोरोना रिपोर्ट। ट्विटर, अब देखिए ट्विटर, ये क्या हायर लेवल की बातें ले रहे हैं, ट्विटर, फेसबुक अकाउंट, ये निम्न स्तर के बच्चों के लिए होगा ज़्यादातर इफेक्टिव। ए बी और डी, ए बी डी किसमें, डी नंबर विकल्प में है। तो छियासी का क्या हो गया हमारा, ए बी डी, डी। अच्छा इसमें भी दिया गया है, मतलब ए और डी दोनों ले लीजिए ना, जो लगे आपको अच्छा, एक के तो है दोनों में, ए बी डी। भोजन थीम से संबंधित, भोजन थीम संबंधित सामाजिक सांस्कृतिक मुद्दों को प्रभावी ढंग से सीखा जा सकता है। सामाजिक, सोशल, कल्चरल इशूज को बेहतर ढंग से सीखा जा सकता है। किसके द्वारा? तो समुदाय के सदस्यों के माध्यम से। एकदम ये तो होगा, बच्चे अपने दूसरे समवयस्कों से सीखते हैं, सर्वेक्षण के द्वारा सीखते हैं, क्षेत्र भ्रमण के द्वारा सीखते हैं, फील्ड ट्रिप, नारा प्रतियोगिता, पोस्टर चिपकाना, स्लोगन, ये क्यों होगा भला? ए बी सी एक नंबर। समुदाय के सदस्य, सर्वेक्षण, क्षेत्र भ्रमण, भोजन थीम पर परिचर्चा के माध्यम से, प्रोजेक्टर, प्रोजेक्ट मेथड के माध्यम से भी सीखता है। अठासी नंबर, ईवीएस सिखाने के लिए समूह कार्य को बढ़ावा, यानी कोलैबोरेटिव लर्निंग, ग्रुप में सिखाना, तो सबसे उपयुक्त कारण आपसे पूछा जा रहा है। तो सहपाठी अधिगम को बढ़ाता है, यानी कि पीयर लर्निंग को बढ़ाता है, सही है, पीयर लर्निंग ग्रुप में सीखते हैं, बच्चों के बीच सामाजिक संपर्क में सुधार करते हैं, सहयोगात्मक गतिविधि बनती है, एक दूसरे में सौहार्दता, राष्ट्रीय मूल्यों का विकास, सौहार्दता, एकता, अखंडता, बंधुत्वता, भाईचारा समूह में विकसित होता है।
समूह में साथ साथ बच्चे स्कूलों में भी रहते हैं और सामाजिक संपर्क क्या होता है, बेहतर होने लग जाता है, एक दूसरे में गुडविल बन जाता है, सहयोग को बढ़ावा देता है। सहयोग, सहयोगात्मक गतिविधि सीखने के लिए एकमात्र प्रभावी रणनीति गलत हो जाएगा, एकमात्र प्रभावी रणनीति यही एकमात्र रणनीति है और एक नंबर विकल्प A B C. Next and last कहता है प्रश्न, आकलन में स्व आकलन, सेल्फ असेसमेंट, तो अधिगम के रूप में आकलन क्या होता है? असेसमेंट एज लर्निंग, अधिगम के रूप में आकलन, अधिगम के रूप में आकलन। नेक्स्ट एंड लास्ट 89 नंबर छूट गया था, तो अधिगम के रूप में आकलन टेस्ट सीरीज जो हमने लिया हुआ है तो उसमें देखें 89 नंबर और मिलाएं, उसका उत्तर क्यों होगा सेल्फ असेसमेंट। बच्चे खुद से चिंतन करते हैं, जो भी उनको पता है, अपने आप की आवाज़ कहिए तो स्वदर्पण। शिक्षक की डायरी में दर्ज जानकारी का उपयोग शिक्षक द्वारा किया जाता है, तो क्यों करते हैं पोर्टफोलियो वगैरह या एनेक्डोटल? कारण क्या है? अधिगम की रणनीति की समीक्षा और संशोधन करने के लिए कि बच्चे फेल कर रहे हैं, बच्चे असफल हो रहे हैं, कॉन्सेप्ट नहीं डेवलप है, तो अधिगम का जो भी स्ट्रेटजी है, टीचिंग लर्निंग स्ट्रेटजी, उसमें जो है ना मॉडिफाई करने के लिए, मॉडिफिकेशन, संशोधन, कि दूसरी शिक्षण विधि से पढ़ाइए यदि इससे समझ नहीं पा रहे हैं बच्चे। समीक्षा, रिव्यू करना, कहते हैं बच्चे की सीखने की प्रगति रिपोर्ट, रिपोर्ट कार्ड को भरने के लिए, किसको? रिपोर्ट कार्ड, गलत हो गया। सीखने की समझ को बढ़ावा देना होता है, बच्चे सीखने के लिए साक्ष्य दर्ज करने के लिए, साक्ष्य यानी रिपोर्ट कार्ड में प्रगति पत्रक को भरने के लिए एविडेंस मिल जाता है। For keeping the record school, school का रिकॉर्ड रखने के लिए, गलत ना यार, एक नंबर ना होगा। बताइए रिकॉर्ड या प्रगति पत्रक भरने के लिए किसी कॉन्सेप्ट को होता है? बच्चों को अपनी त्रुटियों का आईना दिखाने के लिए पोर्टफोलियो, बच्चे भी लेखन करते हैं अपने विषय में, शिक्षक भी करते हैं। एक रणनीति शिक्षक बनाता है कि नहीं ऐसे नहीं होने वाला है, दूसरे बेहतर तरीके से पढ़ाया जाए। एक नंबर द बेस्ट. शिक्षक डायरी जो है शैक्षिक सत्र में किए जा रहे क्रियाकलाप को नियोजित एवं प्रदर्शित करने के लिए होता है।
क्रियाकलाप को नियोजित एवं प्रदर्शित। इसमें शिक्षक डेली डायरी में शिक्षक द्वारा पढ़ाए जाने वाले विषय व शिक्षण के दौरान की जाने वाली गतिविधि का विवरण होता है, डिटेल्स वगैरह। एक नंबर।